दोस्तो आजमाप सभी को भारत के एक ऐसा अलोकिक जगा के बारे में जानकारी देंगे जहां स्त्रिष्टी की रचना के पहले ब्रह्मा जीन ने तपस्या की थी जहांपर भगवान राम ने माता सिता का त्याग किया था जहांपर लबकुष का जनम हुआ था जहांपर बालक धुरुप ने तपस्या की थी जहांपर वालमी की जी ने रामा इन की रचना की थी यहींपर भगवान राम द्वारत छोड़े गए अश्वमेग यक्के घोरों को लबकुष ने पकरा था यही वो जगह है जहांपर भगवान राम और लबकुष का युद्ध हुआ था यहींपर माता सीता की रसोई मौजूद है और आज भी रसोई का सारा सामान भी मौजूद है यहीं पर स्वर की सीधिया मौजूद है और यहीं वो जगह है जहां से माता सीता पाताल गए थी दोस्तो इतने सारे घटनावों का समावेस एक ही जगह पर होना कोई साधान सी बात नहीं है तो चली इस वीडियो की शुरुवात कर लेते हैं और जानने के हैं कि यह जगह कौन सी है और आप यहां पर कैसे आ सकते हैं और क्या क्या देख सकते हैं नमस्कार दोस्तो आपका स्वागत है अधोर टीविंडे यूटूब चैनल में वीडियो अचा लेगे तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा तो चलिए इस वीडियो की शुरुवात कर लेके हैं भारत के कानपूर शेहर में पवित्रों में पवित्रम एक स्थान है जिसे बिठूर कहा जाता है यही वो स्थान है जहां ब्रम्हा जी ने स्रिष्टी की रचना के पूरू यहां पर तपस्या की थी सास्त्रों और पुरानों कुरुसार यही वो जगह है जहां बालक ध्रूप ने भगवान विश्णों की तपस्या की थी बिठु महरशी वालमिकी जी की तपु भूमी थी और यही पर उन्हों ने रामायन की रचना की थी मंदर के पुजारी के नुसार आज से करेवन आठ लाग साल पहले माता सीटा बिठुर आई थी और यही पर लबकुष का जनम भी हुआ था लबकुष ने इसी स्थान पर महरशी वालमिकी जी से शिक्षा भी प्राप की थी वही भगवान राम जान की मंदर में लबकुष के बान आज भी रखे वे हैं गंगा निती के किनारी प्रवसे इसी स्थान पर एक और सीटा रोसी भी बने वी है यहीं पर सीटा जी भोजन बनाती थी दोस्तों आपको जानकर यास्चरी होगा कि उस समय उप्यों के वे बरतन और पानी वाला कुवा जिसका उप्यों माता सीटा क्या करती थी वो आज भी यहां पर मौजूद है प्राजीन समय की स्कुएं का पानी आज भी नहीं सुपा है पुजारी के अमसार लबकुष यहीं पर मा गंगा में स्नान क्या करते थी और यहीं पर बान चलाना और घुर सवारी आधी भी सीखी थी इसके अलावा लबकुष जिस पेर के नीचे सिख्षा लिया करते थे वो आज भी यहां पर मौजूद है भगवान राम ने जब आशुमी यक करवाया था तो कोई भी राजा उस समय उनके घोरों को पकरने की हिम्मत नहीं कर पाया था वालमी के रामाईन में ये लेख है कि जब वो घोरा बिठूर पहुँचा तो लबकुष ने उसे बांध लिया था इसके बाद राम भगध हनुआन यहां पर घोरा चुराने के लिए आये थे लबकुष से उनका युद्ध यहीं पर हुआ था और वे परास्त हो गया थे और उन्हें यहीं पर बंधक बना लिया गया था आज भी यहां पर वो स्थल बना हुआ है जहां पर हनुआन जी को कैद किया गया था इसके बाद घोरों को चुराने पहुँचे लक्षमन जी को यहां पर बंधक बना लिया गया था हनुमान जी और लक्ष्मन जी की कोई ख़बर ना मिलने पर भगवान राम सम्युद्ध के लिए यहां पर पहुँचे थे युद्ध के बीच में ही उन्हें पता चला कि जिन लबकुष्षे वे युद्ध कर रहे हैं वे उनके पुत्र है इसके बाद माता सीता से राम जी के मुलकात यहीं पर हुई थी जब भगवान राम ने माता सीता को सपर्स करने की कोशिश की तो वे धर्दी में समा गे यह इस्थान आज भी यहां पर मौजूद है और सुभे साम इस इस्थान की पूजा की जाती है ये भी कहा जाता है कि भगवान ब्रमा ने यहां पर एक सिब्लिन स्थापित किया था जिससे ब्रमहिश्व महादेग के नाम से जाना जाता है दोस्तों जब आप यहां पर आएंगे तो आपको गंगा नदी के किनारे पर ब्रम खोटी दिखे लिए यही वो स्थान है जो संपूर में विश्व का केंदर बिंदू है वही दूसरी और मानिता है कि ब्रमा जी ने बिठोर में इसी स्थान पर बैट कर स्रिष्टी की रचना की थी उन्होंने इसी स्थान पर 99 यद्य किये थी येके खतम होने के बाद ब्रह्मा जी जाने को हुए तो उनके दाहिने पैर की खराओ धर्थी में धस गई खराओ पाताल में चला गया लेकिन अंगूठे और अंगली की बीच कील धर्थी के उपर ही रहे जाते वो ब्रह्मा जी ने कहा था कि भाविश्य में ये खोटी बहुत ही विख्यात हो जाएगी दोस्तों ऐसे अंगिनत रहस से आज भी बिठूर के धर्थी पर मौझूद है जिसे आज भी खोजा जाना बागी है अगर आप एक ऐसे जिखा पर जाना चाहते हैं जो प्राकर्टे सौंदरी के साथ साथ हमारे पौराने ग्रंतों के सबूर को समेठी है तो बिठूर आपक अगि आपके माधें से गे कि लापके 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 बिलापना कहा है लोगी है